भेड़िया की। खौफ का आलम बन चुके दो भेड़िया अब तक पकड़े नहीं गए हैं। आदमखोर बन चुके इन भेड़ियों की धरपकड़ के लिए सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। हमारी टीम रंबापुर गांव पहुंची और ताजा हालात का जायजा लिया।
भेड़िया का कहर बहराइच में एक और जारी है तो नए नए चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि आखिर भेड़िया आदमखोर बन कैसे गया है। वन विभाग के उच्च अधिकारियों की माने तो भेड़िए की एक टेंडेंसी बदला लेने की भी होती है और अब उसके लिए क्या चीजें हुई हैं इसकी पड़ताल करने हम इस वक्त आए हैं रंबापुर गांव में, जहां से करीब है उस भेड़िए की वो मांद जहां वो अपने परिवार के साथ रहता था। तो क्या उसकी मांद को नुकसान पहुंचाया गया या बाढ़ के पानी आने की वजह से उसकी मांद खत्म हो गई, जिसकी वजह से अब वो इंसानों को शिकार बना रहा है, इसकी तफ्तीश हम करेंगे। लेकिन पहले आपको हम एक स्पॉट दिखाएंगे इसी रंबापुर गांव का। सामने आप देखिए घना खेत है और गांव वालों ने कल रात में भेड़िए को यहाँ चहलकदमी करते हुए देखा है। बताया यह भी जा रहा है कि वो शिकार करने आया था, लेकिन शिकार करने जब आया तब गांव वाले वहां पहुंच गए और उन्होंने शोर कर भेड़िए को यहां से भगा दिया। काफी घना पूरा इलाका है और यहीं पर भेड़िए को कल यानी कुछ घंटे पहले देखा गया है। क्या नाम है आपका?
दीपू यादव सर।
दीपू, ये बताइए कि क्या हुआ था रात में?
रात में वही नौ बज रहा था, वह यहाँ दुकान के पास से गुजरा, फिर अंदर गया तो वहाँ शोर मचाया लोग, मतलब रपटाए तो ये इधर से सर।
दुकान के पास से किधर से गुजरा? इधर से?
जी जी। और वही रात में नौ बज रहा था, फिर गांव में घुस गया तो वहाँ बकरी उकरी थी, तो वहाँ बकरी को मतलब ये कम नोचने वोचने लगा। उसके बाद गांव गांव के सब लोग थे, वहाँ रपटाने लगे।
यहीं पर पास में उसकी मांद भी बनी है?
नहीं, वो चाहलारी घाट में मतलब उधर है रेत में।
तस्वीरें आपको देखिए कैमरामैन नीरज दिखाएंगे। ये जो बड़े बड़े पैर आप यहाँ देख रहे हैं ये उसी भेड़िए के हैं, आदमखोर भेड़िए के, जो रात में इस गांव में आया शिकार की तलाश में कि किसी बच्चे को वो फिर अपना निशाना बनाए, किसी गांव वाले को अपना निशाना बनाए। और इन मार्क्स के जरिए आप समझिए कि कितने बड़े बड़े ये पैरों के निशान हैं। ये एक दो तीन चार, आपको तीन चार पैरों के निशान यहाँ पर दिखेंगे और जो बताते हैं कि यहाँ पर भेड़िया रात में आया था, शिकार करने के लिए आया था, लेकिन गांव वालों के मुताबिक उन्होंने उस भेड़िए पर जब टॉर्च मारा तो वो यहां से भाग गया। बड़ी बात यह है उसकी मां जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं वो यहां से दो से ढाई किलोमीटर की दूरी पर है। उसका घर पानी के चक्कर में तबाह हो गया है और अब वो नियर बाय जो आसपास के गांव है वहां पर आ रहा है। उसके तमाम पैरों के निशान भी आप यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर देखा था आपने?
हाँ, यहीं पे।
फिर टॉर्च कहाँ से मारा?
हमारे हमने आवाज वहां से मारा। हमारे गांव का लड़का गया था इधर खेत में अपने, वहां से आया तो उसको वहाँ वो होटल है ना, वहां उसको दिखा तो आके हमारे बड़े भाई को बताया कि इधर भेड़हा आ रहा है। फिर हम लोग टार्च लेके आए जब तक कि वो यहाँ आ चुका था। फिर हम लोग टार्च मारे तो एक बार वो पलट के खड़ा हो गया। जब दस पंद्रह आदमी जब पास पड़े उसके सब लोग जब दौड़े हैं ना, तब वो भागा इस पे सीधा।
कितना बड़ा, कैसा दिख रहा था?
आ, इतना बड़ा था, पूंछ थी उसकी थोड़ी इतनी बड़ी, काली काली थोड़ी पूंछ थी, मुंह था लंबा सा, कान भी तो कान में उसके बाल भी इतने इतने बड़े बड़े थे, ऐसा था।
तो आप लोगों को डर डर नहीं लगा देख के उस समय?
डर तो लगा, लेकिन अब बच्चे और छगड़ी को बचाना है तो कुछ तो बोलना ही पड़ेगा ना उसको भगाने।
आपने भी देखा?